हेलो एंड welcome, स्वागत है आप सभी का Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस करने वाले हैं और ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल सच में बहुत इंपॉर्टेंट है because ये Rafale Deal से संबंधित है। हम देख सकते हैं कि काफ़ी कवरेज मिला है इस न्यूज़ को मीडिया चैनल के द्वारा, प्रिंट मीडिया के द्वारा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के द्वारा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये because हम देख सकते हैं यहाँ पे India ने इंपोज किया है पेनाल्टीज, India ने इंपोज किया है Penalty और ये Penalty किस चीज़ के बारे में, ऑफसेट डील के बारे में है, Rafale से संबंधित। तो हम देख सकते हैं Rafale को लेकर के हमारे यहाँ पहले से ही हु एंड क्राई काफ़ी मचा रहता है, हमारी जो गवर्नमेंट है इनके बीच में जो है डॉग फाइट चलते रहता है। तो जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है ऑफसेट, क्या है ऑफसेट Penalty और पूरा डिटेल से डिस्कस करते हैं इस पूरे आर्टिकल को। क्या ये पहली बार ऐसा हुआ है या पहले भी भारत सरकार ऐसा कर चुकी है किसी फॉरेन कंपनी के ऊपर जिससे हमने डील किया है Defence के मामले में, यानी हमने कुछ इंपोर्ट किया है और इस तरह की Penalty उन पर इंपोज की है। तो चलिए डिटेल से डिस्कस करते हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि India ने इंपोज किया है Penalty, ऑफसेट Penalty है ये Rafale Fighter Deal पे। तो हम देख सकते हैं कि ये जो है आप जान सकते हो कि 36 जो है France के राफेल्स हमें खरीदने हैं, 36 36 जो है Rafale हमें लेना है France से। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि लगभग जो है ये 7.8 है ना, 7.8 यूरो बिलियन का ये डील है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये डील है और आप समझ सकते हो अभी ज़्यादा जो है France काफ़ी न्यूज़ में भी है जस्ट because of Australia का न्यूज़ और ऑस्ट्रेलिया से जो डील वहाँ पे कैंसिल हुई है तो वो India के पाले में थोड़ा सा ज़्यादा वो सोचते हैं कि India के साथ हम आगे निगोशिएट कर सकते हैं। तो काफ़ी कुछ ज़्यादा जो है France गवर्नमेंट एक्सपेक्ट करती है भारत सरकार से और भारत भी, भारत के लिए बहुत ही अच्छा कंडीशंस भी है कि हम Defence की जो इक्विपमेंट्स है वो अपने, हमारी जो पॉलिसी है बिल्कुल हमने जो है बहुत मल्टीपोल में डाइवर्स करके रखा है, हम बहुत अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट लोगों से इन चीज़ों को खरीदते हैं। तो उस कंडीशन में अगर इस तरह की जो है Penalty अगर हम इंपोज करते हैं तो वर्ल्ड वाइड क्या इंपैक्ट पड़ता है और क्या कारण है इस तरह के Penalty को इंपोज करने की, जाने की कोशिश करते हैं। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जो, जो कंपनी है, है ना, जिससे हमें Rafale लेना है, जो Rafale मैन्युफैक्चरिंग कर रही है France, देखो हमें जो Rafale लेना है वो तो ऐसा हमें France गवर्नमेंट से लेना है, लेकिन France के अंदर जो कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कर रही है Rafale जेट को वो कौन सी है, तो आप देख सकते हो जो है Dassault Aviation, तो जो Dassault Aviation कंपनी है ये मैन्युफैक्चरिंग कर रही है Rafale को। और यहाँ पे जो आपको कंपनी दिखाई दे रही है BMDA, तो BMDA जो कंपनी है वो एसोसिएट करेगी किसको, आपकी जो है Dassault Aviation को। तो Dassault Aviation को जो है वो सप्लाई करेगी, वेपन सप्लाई करेगी, वेपन पैकेज सप्लाई करेगी। यानी कहने का मतलब जो है ये जो है हैंड है आपके Dassault Aviation के जो मैन्युफैक्चरिंग करेगी किसके, Rafale को। तो ये सारी की सारी कंपनी और बहुत सारी कंपनियां यहाँ पे इन्वॉल्व है Rafale के मैन्युफैक्चरिंग में, कुछ जो है डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स बनाएंगे और Dassault Aviation के साथ को लिंक करके जो है अल्टीमेट Rafale तैयार होगा और फिर Rafale जो है वो भारत सरकार परचेज करेगी वाया जो है हम देख सकते हैं Dassault Aviation प्लस जो है France की गवर्नमेंट। तो ये बहुत ज्यादा हम देख सकते हैं कि इंटर गवर्नमेंटल डील है ये। तो अगर मान लीजिए इस तरह की पेनाल्टीज इंपोज करते हैं तो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो डील होती है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो रिलेशन होते हैं, इसे भी चेंजेस आने को आ सकते हैं, इसमें भी फर्क पड़ सकता है, जो है चीजें बदल सकती हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, लेकिन हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है ऑफसेट।
ये आखिर ऑफसेट के कारण क्यों इतना ज़्यादा हुआ एंड क्राइम मचा हुआ है पूरे मार्केट में। तो हम देख सकते हैं कि जो ऑफसेट डील है, एक्चुअली में ऑफसेट होता क्या है कि जो हमारी गवर्नमेंट होती है, हमारा एक बहुत ही एम्बिशियस प्रोग्राम चल रहा है मेक इन India, राइट। तो उसके तहत हम ये चाहते हैं कि जो भी चीज़ें हम परचेज करें उसमें कुछ पार्ट जो है, कुछ हिस्सेदारी जो है हमारे भारत की हो, हमारे भारत में वो चीज़ को मैन्युफैक्चरिंग किया जाए। तो जो कंपनी है जो हमारी, अ, बी एम डी ए है ना, तो बी एम डी ए जो, जो कि डासॉल्ट को एसोसिएट करेगी, हेल्प करेगी मैन्युफैक्चरिंग करने में Rafale को, उनको क्या करना है, उनको जो है कुछ जो है, अ, माने फिफ्टी परसेंट जितना वो इन्वेस्ट करेंगे, जितना उनका टोटल इन्वेस्टमेंट है इस पूरे प्रोजेक्ट में, उसका फिफ्टी परसेंट जो है वो भारत में इंपोज करेंगे, भारत में वो इन्वेस्ट करेंगे, राइट। तो भारत में इन्वेस्ट करेंगे तो ये जो इन्वेस्टमेंट हुआ भारत के अंदर, इसे हम कहते हैं ऑफसेट। तो हमारा जो ऑफसेट डील है इनके साथ, ये जो है लगभग टोटल इनके इन्वेस्टमेंट का फिफ्टी परसेंट इन्हें करना था। तो टोटल इनकी जो इन्वेस्टमेंट का फिफ्टी परसेंट होता है अराउंड जो है थर्टी थाउजेंड करोड़ के अप्रॉक्सीमेट होता है ये। तो इन्हें करना है भारत में इन्वेस्ट, ये कर नहीं पाए हैं, तो इसी कारण से यहाँ पे जो है इंपोज किया जा रहा है Penalty. लेकिन यहाँ पे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या Dassault Aviation और जो MBDA के द्वारा जो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है ये क्या है और किस तरह के सा-, समय में करना है। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो Rafale Deal हुई थी वो दो हज़ार जो है सोलह में हुई थी, राइट। तो दो हज़ार सोलह में ये Rafale Deal हुई थी भारत सरकार के और जो है France के सरकार के बीच में। लेकिन यहाँ पे हम देखेंगे कि जो है सात साल के अंदर अंदर, राइट, तो सात साल के अंदर अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो है पैसा इन्वेस्ट करना था, पैसा इन्वेस्ट करना था सात साल के अंदर अंदर। अब जब सात साल के अंदर अंदर पैसा इन्वेस्ट करना था तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि, अ, स्टार्टिंग का जो तीन साल है, स्टार्टिंग का जो तीन साल है वो दिया गया था फ्री, मतलब हम कह सकते हैं कि इस तरह से लीन पीरियड दिया गया था, यानी दो हज़ार उन्नीस तक तो पैसा इन्वेस्ट यहाँ पे इन कंपनियों को नहीं करना था, लेकिन दो हज़ार उन्नीस के बाद जो है इन्हें पैसा इन्वेस्ट करना था। तो क्रमशः जो है इनको फिफ्टी परसेंट पैसा इन्वेस्ट करना था, राइट, लेकिन ये कर नहीं पाए। तो हमारी जो कैग है, तो हमारी जो कैग है, कैग ने अपनी रिपोर्ट जारी की है और कैग ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि दो हज़ार उन्नीस तक तो इन्हें पैसा इन्वेस्ट करना नहीं था, लेकिन उन्नीस के बाद इन्हें पैसा इन्वेस्ट करना था। तो दो हज़ार बाईस की अगर हम बात करें, बाईस तेईस के टाइम की अगर हम बात करें, तो इस तरह से अपने रिपोर्ट में कैग ने बताया है कि कम से कम जो है वो कमी की गई है, अभी तक नहीं इन्वेस्ट किया गया है और अभी तक नहीं इन्वेस्ट किया गया है तो जो डिले हुआ है उसके कारण जो इसकी वर्थ है वो सत्तावन परसेंट है। टोटल जो है Rafale Deal में जो है करना था MBDA को सत्तावन परसेंट इन्वेस्ट यहाँ पे वो अभी तक नहीं कर पाया है, डिले है अभी तक और ये बढ़ के सत्तावन हो गया है। और यहाँ पे जो डॉसॉल्ट के द्वारा करना था वो अट्ठावन परसेंट के अप्रॉक्सीमेट करना था और ये सात सालों में करना है, जिसमें तो आपका स्टार्टिंग का तीन साल तो है ही नहीं, यानी आगामी चार साल में ही ये करना था। तो अभी तक तो ये तेईस तक नहीं कर पाए हैं इतना, और आगे चल के हम देखेंगे कि आगे चल के ये डील जो है, ये जो टाइम पीरियड है ये बढ़ेगा तो ये परसेंटेज भी रेज कर जाएगा, राइट। तो कैग की आगामी रिपोर्ट जरूर से ये बताएगी कि हाँ ये परसेंटेज जो है इतना आगे बढ़ चुका है, इन्होंने इन्वेस्ट नहीं किया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है कि कैग की रिपोर्ट ने पर्दाफाश किया है कि जो ऑफसेट डील है, है ना, Rafale के मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो की गई थी, ये जो कंपनी है बीएमडीए और Dassault Aviation के द्वारा ये डिले है, तो that is important for us. अब यहाँ पे हम जानने की कोशिश करेंगे जो Penalty इंपोज की गई है ऑफसेट के कारण, ये तो हम समझ गए कि ऑफसेट क्या है, है ना। हमने ये भी जाना कि ऑफसेट से के कारण जो है Penalty इंपोज की गई, लेकिन अब वस्तुतः बात ये है कि Penalty कितने रुपीस में जो है वो इम्पोज की गई है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, देखिए ये मैं आपको बता रही हूँ, ये जो बोला गया है लेस देन यूरो वन मिलियन बताया गया है यहाँ पे, यानी एक मिलियन यूरो जो है या उसके लगभग की राशि इन्वेस्ट की गई। लेकिन देखो मैं बता रही हूँ आपको एज सच गवर्नमेंट की तरफ से पब्लिक डोमेन में ये बात खुल करके नहीं आई है, लेकिन जो है मीडिया हाउस के द्वारा ये हम कह सकते हैं जो है अनुमान लगाया जा रहा है कि ये लगभग जो है ये आपके वन मिलियन यूरो के आसपास होगा। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि इसके पीछे रीजन ये है फाइव परसेंट। देखिए टोटल ऐसा है कि जो Penalty लगाई जा रही है वो टोटल जो उन्होंने इन्वेस्ट करना है इतने टाइम पीरियड में उसका पांच परसेंट जो है एज सच Penalty के तौर पे लगाई गई है। तो उसकी जो वर्थ निकल के आ रही है वो लगभग जो है एक मिलियन यूरो के आसपास है, इसलिए ऐसा बताया जा रहा है। आने वाले समय में ये Penalty भी बढ़ सकती है, ये भी सोच के रखिए, क्योंकि जब समय डिले होगा, जब परसेंटेज रेज होगा, तो जब परसेंटेज जो कि 57% और 58% दिखाई दे रहा है, तो इसका 5% अगर आप देख रहे हो यहाँ पे तो वो लगभग 1 मिलियन अप्रोक्सीमेट आ रहा है। तो अगर ये रेज करेगा तो डेफिनेट सी बात है कि आने वाले समय में अगर ये जो है Penalty इनके द्वारा नहीं फुलफिल गई तो गवर्नमेंट के द्वारा और ज्यादा Penalty जो है यहाँ पे लगाई जाएंगी। तो एक इंपॉर्टेंट चीज है जो हमारे रिपोर्ट में निकल करके सामने आई। अब यहाँ पे एक चीज और हमें समझना है कि देखो वैसे तो Rafale Deal के चलते हमारे पॉलिटिकल पार्टी के बीच में डॉग फाइट होते रहता है, गवर्नमेंट जो हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट है, बीजेपी गवर्नमेंट एंड कांग्रेस काफी ज्यादा लड़ती रहती है Rafale Deal को लेकर के कि घोटाले हुए हैं वगैरह वगैरह। देखो वैसे भी वो हमारे काम की चीज नहीं है, एग्जाम में कोई पूछता नहीं है, लेकिन आपको इतना दिमाग में रखना है कि जो है इस, इस तरह की जो अगर चीजें घटित होती हैं तो हमारे India की जो पॉलिटिक्स में फिर से एक <laughs> Rafale नया मुद्दा होगा और फिर इस तरह से चीजें बदलती हुई नजर आएंगी। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो हमारी गवर्नमेंट है तो मिनिस्ट्री ऑफ जो हमारे Defence है, इन्होंने कुछ काफ़ी कुछ खुलासा किया है। और यहाँ पे आप एक जान लीजिए कि क्या आपके दिमाग में ये प्रश्न आ रहा होगा कि Rafale जो कि हमने France से लेना है, है ना, और 36 Rafale लेना है जिससे हम बहुत ज़्यादा हमारी जो सिक्योरिटी, हमारा जो Defence सेक्टर काफ़ी ज़्यादा इन्हांस हो जाएगा, और इस तरह की Penalty इंपोज करेंगे तो क्या इससे कोई फर्क पड़ेगा। देखिए आपको मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ऐसा नहीं है कि भारत सरकार या मिनिस्ट्री ऑफ Defence पहली बार ऐसा Penalty इंपोज कर रही है। देखिए ऐसे दर्जनों भर हमारी कंपनीज हैं, फॉरेन कंपनीज जिनके साथ हम डील करते हैं, है ना, जिनके ऊपर जो है हमारी मिनिस्ट्री काफी अच्छी पैनी नजर रखी हुई है और ये देखने की कोशिश की जा रही है कि ये सारी की सारी जो फर्म्स हैं जो भारत के अंदर इन्वेस्ट कर रही हैं, जो भारत जिसके साथ डील कर रहा है, कर रहा है Defence के सेक्टर में, उनको इन्वेस्ट करना है ऑफसेट में, राइट। उन्होंने डील करी है कि ऑफसेट में वो इन्वेस्ट करेंगे, लेकिन वो ऑफसेट में इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। तो ऐसी लगभग जो है दर्जनों कंपनियां हैं, लगभग दर्जनों कंपनियां हैं जो अमेरिका, France, रशिया या जो है इसराइल फर्म्स हैं जो हमारे यहाँ इन्वेस्ट करेंगी। इस वॉच लिस्ट के अंदर जो है 4 से 5 ऐसी कंपनियां हमारी सरकार नोटिफाइड करके रखी है और उनमें पेनाल्टीज लगाने, लगाई जा चुकी हैं और लगाई भी जाएंगी, है ना, सो that कि वो जो है अपने वादे जो वो करते हैं ऑफसेट में इतना इन्वेस्ट करेंगे वो पूरा करें। तो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ जो हमारे Defence है वो बिल्कुल इस पे ध्यान रखी हुई है और इस तरह से चार से पाँच कंपनियाँ तो एकदम टॉप मोस्ट लिस्ट में है और वैसी बारह कंपनियाँ लगभग जो है दर्जन भर कंपनियाँ जिनके साथ हमने ऑफसेट डील साइन करा है। अब हम यहाँ पे देखने की जो है इंपॉर्टेंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हो जाती है कि जो हमारी कैग की रिपोर्ट है, कैग की रिपोर्ट दो तीन बातों को भी खुलासा यहाँ पे करती है। एक तो वो बताती है कि किस तरह से कंपनियाँ हमारे साथ जो है वो चीटिंग कर रही हैं, ऑफसेट डील को पूरा नहीं कर रही हैं, लेकिन साथ ही साथ वो गवर्नमेंट के ऊपर भी एक तरह का जो है पॉइंट आउट करती है और गवर्नमेंट को बोलती है कि गवर्नमेंट को जो अपनी पॉलिसी, ऑफसेट पॉलिसी जो है इसे थोड़ा फाइन ट्यून करना होगा। थोड़ी सी जो है हमारी जो पॉलिसी है इसे फाइन ट्यून करते हुए जो है हमें इसके इम्प्लीकेशंस को ध्यान में रखते हुए बहुत ही अच्छे जो है इन्वायरमेंट देना पड़ेंगे, बेस देने पड़ेंगे, सो that जो एफडीआई हमारा है उसको हम अट्रैक्ट कर सके, एडवांस टेक्नोलॉजी हम इनकलकेट कर सके, हमारी जो ऑब्जेक्टिव है है ना, हमारा जो इन्वेस्टमेंट करके जो हमारी जो ऑफसेट पॉलिसी जो है है ना, और इसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं इसको हम फुलफिल कर सके, तो उसके लिए हमें एक बेस अच्छा देना पड़ेगा। अगर हम बेस में अगर हमारा लूप होल दिखाई देगा तो ऐसा जो है ये कंपनी अभी थोड़ा डिले करेंगे। अगर मान लीजिए एक परसेंट आपकी गलती हुई तो पाँच परसेंट वो डिले कर देंगे और बोलेंगे भाई साहब आपकी तो ये कमी है तो हम ये नहीं कर पाए। तो इस तरह से आप जो है एक तो वो जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, वो नहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन उनके पॉइंट्स को आप मतलब उनको एक आप स्पेस मत दीजिए। ये जो है कैग का कहना है कि गवर्नमेंट को भी अपनी कुछ कुछ चीज़ों को सुधारना होगा, फाइन ट्यून करना पड़ेगा, सो दैट जो है इस तरह के जो इन्वेस्टमेंट आने हैं, ऑफसेट इन्वेस्टमेंट जो आना है, क्योंकि ये तो एक तरह का इन्वेस्टमेंट है ना, वो तो एक तरह का इन्वेस्टमेंट है जो आपके यहाँ वो करने वाले हैं, चूंकि आपका एजेंडा है कि भाई मेक इन India हमें करना है तो हम बाहर से खरीद रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ हमारे यहाँ देश में बना लो, तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट का आपको माहौल तो देना ही पड़ेगा, ये कैग की रिपोर्ट का कहना है। तो एक दैट इज इंपॉर्टेंट थिंग. और देखिए एक चीज़ और मैं बता दूं, मिनिस्ट्री ऑफ Defence ने जो है ऑफसेट साइन करके रखा लगभग छप्पन कॉन्ट्रैक्ट, फिफ्टी सिक्स कॉन्ट्रैक्ट हमारी जो है टिल नाउ आज तक की अगर हम बात करें तो फिफ्टी सिक्स कॉन्ट्रैक्ट हमने ऑफसेट के लिए साइन करके रखे हैं, जिससे हमें जो है लगभग तेरह बिलियन, तेरह बिलियन डॉलर का जो है इन्वेस्टमेंट हमारे कंट्री में आ सकता है। और ये एक दिन से चलने वाली फिनोमेना नहीं है जी, ये दो हज़ार आठ से चल रही है और दो हज़ार सत्ताईस तक इतने रकम जो है हमारे देश के अंदर आ सकते हैं। लेकिन अभी तक प्राप्त कितना हुआ है? अभी तक प्राप्त जो है वो थ्री पॉइंट सेवन बिलियन हुआ है, राइट। और अगर हम बात करें अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक तो अभी ये बस टू पॉइंट सिक्स है, मतलब आप समझिए अप्रॉक्सीमेटली कि जो है तेरह बिलियन डॉलर में से हमें थ्री पॉइंट सेवन बिलियन ही प्राप्त हुआ है और ये हमें अचीव करना two thousand seven, two thousand twenty seven तक। तो दैट इज इंपॉर्टेंट थिंग, थोड़ा सा हमें यहाँ पे अपने आप को भी एग्जामिनेशन करना पड़ेगा, राइट। तो बहुत सारी यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज है जो इस आर्टिकल में हमने डिस्कस किया। करना क्या है आपको, do like share and comment. Thank you, thanks for watching.